नमस्कार दोस्तों, ISMART STUDY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा कर रहा हूं कि आप सभी लोग जो हैं ठीक होंगे। तो आज की वीडियो भी हमारी प्रोसेस सर्वर वालों के लिए ही है। 18 दिसंबर से लेकर आज तक आपका जो है हमें साथ मिलता रहा है, हमारा साथ आपको मिल रहा है। तो आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो हम letter writing के ऊपर बात करेंगे कि letter writing किस प्रकार से हम लिख सकते हैं, क्या फॉर्मेट रहता है, कौन सा फॉर्मेट सही होता है letter writing का। तो चलिए शुरू करते हैं। जब भी हम बात करेंगे letter writing की तो आप समझ लीजिएगा हिंदी में उसे पत्र लेखन कहा जाएगा। हम बात कर रहे हैं पत्र लिखने की। पत्र हम किसे लिख सकते हैं? पत्र हम अपने घर वालों को लिख सकते हैं, अपने दोस्तों को लिख सकते हैं या किसी सरकारी संस्था को लिख सकते हैं। अब जब हम पत्र लिख रहे हैं तो पत्रों की इन्हीं विशेषताओं के आधार पर हम क्या करते हैं कि पत्रों को दो भागों में बांट देते हैं। पत्रों को हम दो टाइप में डिवाइड कर लेते हैं। लेटर्स मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं हमारे इनफॉर्मल और दूसरे होते हैं हमारे फॉर्मल। जो हमारे इनफॉर्मल होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, अनौपचारिक पत्र कहते हैं, और जो हमारे फॉर्मल होते हैं उन्हें हम औपचारिक पत्र कहते हैं। जो हमारे अनौपचारिक पत्र होते हैं वो हम किसे भेजते हैं? वो हम अपने रिश्तेदारों को भेजते हैं, आ, हो गया फिर अपने भाई, माता पिता, मतलब जो भी आपके नॉन में हैं, जिन्हें आप जानते हैं, पहचानते हैं, जिनके आपके साथ व्यक्तिगत रिलेशन है, उनको आप इनफॉर्मल यानी कि अनौपचारिक पत्र लिखते हैं। फॉर्मल लेटर की बात करें, फॉर्मल लेटर यानी कि औपचारिक पत्र की अगर हम बात करें तो वो हम किसे भेजते हैं? सरकारी संस्थाओं को, अर्ध सरकारी संस्थाओं को ना, जो कि सरकार के वित्त से चल रही है उन्हें, बाकी स्कूलों को, न्यूज़ पेपर्स को, क्लब सोसाइटी या किसी भी जो हमारे समूह या संगठन होते हैं जिनको भेजे जाते हैं, वो हमारे कौन से होते हैं? फॉर्मल लेटर होते हैं। जो हमारे अनौपचार, अनौपचारिक पत्र यानी कि इनफॉर्मल लेटर होते हैं उनमें हम क्या करते हैं, व्यक्तिगत बातें लिख सकते हैं। उन्हें हम इतना संक्षेप में नहीं लिखते। संक्षेप में क्यों नहीं लिखते? क्योंकि उनके साथ हमारा क्या होता है, पहले से परिचय होते हैं, तो उन्हें हम परिचय ज़्यादा संक्षेप में नहीं बताते। बाकी जब बात फॉर्मल की होती है, औपचारिक की होती है, तो इसमें व्यक्तिगत बातें बिल्कुल भी नहीं लिखी जाती और इन्हें क्या लिखा जाता है, संक्षेप में लिखा जाता है। चलिए देखते हैं फॉर्मेट लेटर का। <clears throat> तो सबसे पहले हम जिस लेटर को लेंगे वो हम इनफॉर्मल लेटर को ले रहे हैं। इनफॉर्मल लेटर की अगर हम बात करें तो इनफॉर्मल लेटर की जो फॉर्मेट होता है, देखिए किसी भी लेटर को यानी कि इनफॉर्मल लेटर में जब हम लिखते हैं तो उसके चार भाग होते हैं। देखो एक तो मान लीजिए कि जब भी हम चाहे इनफॉर्मल लेटर लिख रहे हों या फॉर्मल लेटर लिख लिख रहे हों, उसके क्या होंगे, चार भाग होंगे। कौन कौन से होंगे? तो पहला वो होता है हमारा हेडिंग, दूसरा होता है हमारा सैल्यूटेशन, तीसरा होता है हमारा बॉडी ऑफ द लेटर, चौथा होता है हमारा एंडिंग। ठीक है, तो हम यहाँ पर बात करेंगे पहले इनफॉर्मल लेटर की। देखो हेडिंग में हम क्या लिख रहे हैं, पत्र लिखने वाले का पता और तारीख। क्या क्या लिख रहे हैं, तारीख जैसे लिखते हैं ना, आपने भी बहुत सारे प्रैक्टिस करे हैं तो आपको अब उससे क्या हो जाएगा, अंदाज़ा लग जाएगा, अंदाज़ा लग जाएगा। एक मिनट रुकना ज़रा।
चलिए ठीक है, जैसे यहाँ पर डाल दिया तेरह कोमा गांधीनगर मंडी हिमाचल प्रदेश अठारह मार्च 2023। देखो ये जो फॉर्मेट है, अरे बड़ा पतला हो गया है, तो ये जो फॉर्मेट है ना, आपको इसी फॉर्मेट को फॉलो करना है जब भी आप क्या लिख रहे हो, इनफॉर्मल लेटर्स लिख रहे हो। ये जो आपका है ये हेडिंग वाला है, heading first impression is last impression, सुना होगा ना, वो यही बात है। देखो इस तरीके से आपको क्या लिखना है। और एक बात अगर आप यहाँ नोटिस कर सकते हैं, जब हम इनफॉर्मल लेटर लिख रहे हैं, इनफॉर्मल लेटर का जब हम एड्रेस डाल रहे हैं तो उसके आगे हम कोमा नहीं लगा रहे हैं। और जब आप फॉर्मल लेटर लिखेंगे तो आप पाएंगे कि एड्रेस के बाद में आप कोमा लगा रहे हैं। इस बात को भी पहले ही नोट कर लीजिएगा। बाकी सेकंड की बात करें, जिन्हें हम पत्र लिख रहे हैं उनके प्रति अभिवादन। सबसे पहले हमने क्या लिख दिया, आ, पत्र लिखने वाले का पता। पत्र कौन लिख रहा है, आप लिख रहे हैं। जो आपको क्वेश्चन पेपर में मेंशन होगा वो एड्रेस आप लिखेंगे, ठीक है, डेट लिखेंगे, उसके बाद आप लिखेंगे अभिवादन, जैसे कि डियर राम, राम की जगह कुछ भी हो सकता है ना, my dear dash, my dear brother, my dear Ram etcetera, dear father, dear mother, dear sister, dear brother, dear uncle etcetera, respected father, respected mother वगैरह, जो भी आपको सहज लगे आप लिख सकते हैं। फिर लिखनी है मेन बॉडी की, जो आपको क्वेश्चन पेपर में, जो आपको उस लेटर में लिखने को बोला है वो आप लिखेंगे, ठीक है। एड्रेस लिख दिया, किसका लिखा, भेजने वाले का, डेट लिख दी, ठीक है, अभिवादन कर दिया उनका, उसके बाद मेन बॉडी लिख दी। अब हमें क्या करना है, लेटर को अपने क्लोज करना है। तो चलिए लेटर को क्लोज करने के तरीके देखते हैं, किस तरीके से आप लेटर को क्लोज कर सकते हैं। देखो आप पाएंगे कि ये सब चीज़ें तो आपने पहले ही पढ़ रखी है, पहले ही सीख रखी है। तो एंडिंग की बात करें तो yours obediently, yours affectionately, yours affectionate, जो परिवार के सदस्य नहीं हैं उनके लिए आप ये सब यूज़ नहीं करेंगे। बाकी जो परिवार के सदस्य हैं उनके लिए आप यूर्स ओबिडेंटली वगैरह जो ये वाली लाइन है ना, ये सारे आप अभिवादन के तरीके यूज़ कर सकते हैं। बाकी जो आपकी फैमिली के मेंबर्स नहीं हैं उनके लिए आप क्या कर सकते हैं, yours sincerely, yours truly, yours ever. देखो कई कई लोग क्या लिखेंगे, यूअर्स को ऐसे लिखते हैं वाई ओ यू आर और एस्ट्रोफी एस, और ये बिल्कुल गलत है, आपको यूअर्स ऐसे ही लिखना है। और एंडिंग की बात करें, जो हमारी उम्र के हैं या हमारे मित्र हैं उनके लिए हम ओनली यूअर्स लिखते हैं। नहीं, आप अगर यूअर्स सिंसियरली भी लिख लें, यूअर्स ओबिडेंटली भी लिख लें तो कोई अतिशयोक्ति की बात नहीं होगी, कोई अतिशयोक्ति इसमें नहीं होगी। लेकिन अगर हम यूअर्स का ही ये यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो दोस्तों ये हमने किसके बारे में जान लिया, थोड़ा सा इनफॉर्मल लेटर की हेडिंग, ए, क्या बोलते हैं, बॉडी के बारे में जान लिया, फॉर्मेट के बारे में जान लिया। अब बात करते हैं फॉर्मल लेटर की।
तो फॉर्मल लेटर में देखो, जब भी लेटर लिखते हैं, मैंने बताया था चाहे आप इनफॉर्मल लिखो या फॉर्मल लिखो, सेम ये चार पार्ट होंगे, ठीक है, चार पार्ट होंगे। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, एड्रेस लिखेंगे। एड्रेस लिखेंगे तो एड्रेस यहाँ पर न्यूज़ एडिटर का हो सकता है, आ, या फिर किसी अधिकारी का हो सकता है, किसी संस्था का हो सकता है, किसी का भी पता हो सकता है, कार्यालय का हो सकता है, ऑफिस जिसे कहते हैं, ये एटसेट्रा हो सकता है। तो आपको एड्रेस लिखना है। वैसे मैं यहाँ पे न्यूज़पेपर का एड्रेस लिख रहा हूँ, इसमें हम वो एड्रेस लिखते हैं जिसको हमने लेटर लिखना है। क्या करना है, जिसको हमने लेटर लिखना है, ठीक है। इनफॉर्मल में हमने लिखा अपना एड्रेस, इनफॉर्मल में हमने लिखा अपना एड्रेस, गौर कीजिएगा इस बात को। और फॉर्मल में हमें लिखना है भेजने वाले का एड्रेस। इनफॉर्मल में अपना एड्रेस और आ, क्या कहेंगे, फॉर्मल में भेजने वाले का एड्रेस। दी एडिटर, पहले क्या होता था आ, हमारे टाइम पे, आप ही के टाइम पे भी होता था, हम लिखते थे <clears throat> to the principal, to the headmaster, to the editor. But अब क्या किया जा रहा है, टू का प्रयोग प्रचलन जो है कम हो रहा है, टू को हम यूज़ नहीं करते, सीधा ही हम लिखते हैं the editor, the principal, the headmaster, the editor, Hindustan Times, Gandhi Park, Joginder Nagar, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हमने डेट डाल दी। डेट डालने के बाद हमने क्या लिखना है, जो अभिवादन लिख दिया, respected sir, dear sir, respected ma'am etcetera. उसके बाद हमें मेन बॉडी लिखनी है। मेन बॉडी को लिखने के बाद हमें एंडिंग कैसे करनी है, यूअर्स ट्रूली, यूअर्स फेथफुली या यूअर्स अफेक्शनेटली, कुछ भी आप लिख सकते हैं इन तीनों चीज़ों में से। अब ऐसा मत लिखना कि यूअर्स ट्रूली, यूअर्स फेथफुली, ये सारी चीज़ें लिख दी, नहीं, एक ही लिखना है इनमें से कोई एक। बाकी आ, ये आपको मैंने कुछ एग्जाम्पल भी दिए हैं, आप I hope इतना समझ गए होंगे। तो पहला एग्जाम्पल हमने किसका लिया है, इनफॉर्मल letter writing का, I L W informal letter writing का एब्रीविएशन यूज़ की है मैंने। Write a letter in about hundred words to your brother about the choice of a career, ठीक है। देखो ऊपर क्या लिख दिया, एड्रेस लिखा किसका, मैंने भेजा अपना एड्रेस लिखा मैंने, my dear अभिवादन लिख दिया। उसके बाद मेन बॉडी यहाँ पर मैंने छाप दी। फिर एंड कैसे किया मैंने, यूअर्स अफेक्शनेटली करके यहाँ पर आप नाम डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं, बीच में आप खुद पढ़ लीजिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में भी मिल जाएगा और Whatsapp group में भी मिल जाएगा। बाकी जो भी लोग अभी नए हैं वो क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर या Whatsapp group का लिंक है, ज्वाइन कीजिएगा। बाकी फॉर्मल लेटर के भी यहाँ पर आपको एग्जांपल दिया गया है, write a letter to the editor of a newspaper to report the nuisance created by beggars at traffic signal. आपको भी ये काफ़ी कॉमन समस्या रही होगी। तो जैसे कि यहाँ पर भी देखो, अब आई ना वो बात, देखो देखिए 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 देखिए, कोमे लगाए जा रहे हैं, इस बात को याद रखिएगा। कोमे जब हम इनफॉर्मल लिखेंगे, कोमे कोमों का इतना ये ये नहीं होता महत्व, लेकिन जब हम आ, ये फॉर्मल लेटर लिखते हैं, औपचारिक पत्र लिखते हैं, तो उनमें क्या किया जाता है, कॉमे लगाना आवश्यक होता है। ठीक है, सब्जेक्ट लिख दिया sir, the traffic at any weak traffic signal is horrible while most of people would be trying to cross the signal even before dash dash dash, तो आपको एंड भी कर देना है। तो इसी के साथ दोस्तों आई होप आपको समझ आ गया होगा कि लेटर किस प्रकार से लिखें। तो लेटर की तैयारी हम भी करवाएंगे। कितने लिखोगे यार बताओ ज़रा एक बात मुझे, कितने लेटर लिखोगे? जैसे ना हिंदी की वो बात थी, ऐसे राइटिंग की, निबंध राइटिंग की हिंदी की बात थी, तो उसमें क्या हो रहा था, एक भाई मिलते हैं, वो बोलते हैं कि आप करवा नहीं रहे हो कुछ, आप जल्दी जल्दी सब कुछ करवाओ, मैंने खुद से सौ से ज़्यादा निबंध लिख लिए हैं। मैं कहा भाई बढ़िया बात है, आपने सौ से ज़्यादा लिखे हैं, जो मेरे साथ हैं उन्होंने अभी तो कुछ नहीं, वो तो अभी स्टार्ट कर रहे हैं। फिर मैंने उन्हें क्या किया, अलग से बहुत सारे टॉपिक दे दिए। बाकी जैसे मैंने उन उनसे मांगा कि आप क्या कीजिएगा, अपने जो आपने ऐसे लिखे हैं वो मुझे भेजिएगा, तो सौ ऐसे लिखे हैं बंदे ने, है ना। तो मैंने सोचा भाई चलो ठीक है, कंटेंट सही है, इसमें कोई नहीं, लेकिन देखो जो मैं बार बार बोलता हूँ, आज भी बोल रहा हूँ मित्रों, क्या बोल रहा हूँ, राइटिंग का ख्याल रखिएगा। अगर आपने सौ ऐसे लिखे हैं और आपकी हैंडराइटिंग अभी भी इम्प्रूव नहीं हुई है तो आप एक गलत दिशा में काम कर रहे हैं। अगर आपने दस ऐसे लिखे हैं, दस निबंध लिखे हैं और आपकी राइटिंग में जो है इम्प्रूवमेंट हो रही है तो you are in the right way. तो इस बात को समझ लीजिएगा, पहले भी कहा कह, कह रहा था और अभी कह रहा हूँ मित्रों की लिखावट के ऊपर ध्यान दीजिएगा, लिखाई के ऊपर फोकस कीजिएगा। Without writing there is no number. If you want to selection you have to improve your writing skill, you have to improve your writing skill. इस बात को ध्यान में रखिएगा। बाकी पेपर डिवीज़न की बात करें, जैसे आ, जो लाइन वाली शीट में लिख रहे हैं तो उन्हें मैं कह दूं कि कृपया करके आप लाइन वाली शीट में मत लिखिएगा, क्योंकि पेपर जो होगा आपका शायद प्लेन शीट में ही होगा, ए फोर शीट में होगा। और हमें क्या है, आदत है ना हमें लाइन वाली शीट में लिखने की। जब हमें लाइन वाली शीट में लिखने की आदत है तो हम लाइन वाली शीट में क्यों लिखें, बताइए ज़रा, क्यों लिखें? अगर हम लाइन वाली में लिखने में सहज है तो हम क्यों लिखें, क्यों अपना टाइम वेस्ट करें? अगर एग्जामिनर हमें मुंह के सामने लाइन वाली शीट देता है तो हम तो लिख लेंगे। अगर वहीं हमें A four sheet plain sheet मिलती है तो क्या लिखोगे आप? तो ऐसे लिखोगे ना, ऐसे लिख जाओगे, ऐसे ऐसे ऐसे, नीचे को नीचे को, होता है ऐसा जब शुरुआत करते हैं ना। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ जितना हो सके ए फोर शीट में लिखिएगा, लाइन वाली शीट में लिखिएगा। और रही बात पेपर डिवीज़न की, तो पेपर डिवीज़न में आप देखो, मान लीजिए ये आपकी ए फोर शीट है, आपको क्या करना है, यहाँ से एक लाइन खींच लेनी है। ये तो ज़्यादा होगी ना, अपनी सहजता के अनुसार यहाँ से लिखनी है, यहाँ से खींच देनी है, यहाँ से खींच देनी है। जो आपका बीच का बचा यहाँ पर आपको अपना जो है कंटेंट लिखना है। और ख्याल रखिएगा, जैसे ये निकला ना बाहर को, ये तो ऐसे आपके अक्षर बाहर को नहीं लिखने चाहिए, उस लाइन से बाहर नहीं निकलने चाहिए। आई होप दोस्तों की वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपको समझ आया होगा। इसी कामना के साथ हमारे साथ जुड़ने के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।